Hello everyone, good morning, Radhe Radhe. कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपनी डेली लाइफ में, अपनी वेट लॉस जर्नी में बहुत ही ज़्यादा व्यस्त होंगे। तो जो लोग भी हमारे वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं वो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, लाइक कर दे एंड शेयर कर दे। और हाँ, फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि जिन्हें भी वेट लॉस करनी हो तो हमारी वीडियोस को देखकर थोड़ा बहुत उन्हें हेल्प तो ज़रूर मिल सके और अपने मोटापे से छुटकारा पा सके। तो आइए आज स्टार्ट करते हैं आज के ब्लॉग का। तो ये ब्लॉग शुक्रवार का है, जिस दिन राधा अष्टमी थी। राधा अष्टमी वाले दिन हमारे घर में चावल नहीं बनता है, रोटी नहीं बनती है, सेंधे नमक का सब्जी और पूड़ियाँ बनती है। सा, सारे दिन में एक टाइम हम यही खा सकते हैं। तो सर घर का सारा काम कर ली हूँ। मेरा जो डेली रूटीन रहता है, जैसे कि आप लोग जानते हैं, सुबह उठते के साथ थायराइड की मेडिसिन, उसके बाद जो भी डिटॉक्स वाटर हुआ, नॉर्मल पानी, नींबू पानी, अजवाइन पानी, सौंफ पानी, जीरा पानी, जिस दिन जो भी मुझे अच्छा लगता है अपने मूड के हिसाब से मैं ले लिया करती हूँ। और आप सभी को भी मैं यही कहती हूँ कि पर डे एक डिटॉक्स वाटर तो ज़रूर ले, ताकि आपकी वेट लॉस जर्नी के लिए बहुत ही हेल्प हो सके। उसके बाद फिर घर का सारा काम काज की, थोड़ी बहुत फेस एक्सरसाइज की, जो कि मैं प्रतिदिन करती हूँ। फेस एक्सरसाइज मेरा कभी भी नहीं छूटता है। एक फेस एक्सरसाइज, दूसरा मेरा वॉक, मैं किसी भी टाइम करती हूँ, लेकिन आधे घंटे का मैं वॉक ज़रूर करती हूँ और साथ के साथ फेस एक्सरसाइज पाँच मिनट का मैं ज़रूर करती हूँ। तो उन सभी को करने के बाद अभी सुबह के बज गए थे ग्यारह या बारह, ऐसे ही टाइम हो रहा था। और सुबह में मैं नाश्ते में बना दी थी सिंपल पोहा, तो हस्बैंड जी खा लिए हैं, बच्चों ने बिस्किट, दूध और केला, यही सब उन लोगों ने भी नाश्ता कर ली थी। और मैं नहाकर पूजा कर कर आ गई हूँ डायरेक्ट किचन में। मैं अपना दो खजूर जो कि मैं रोज़ लेती हूँ उसे ले ली थी, दो बादाम ले ली थी। उसके बाद फिर उसे खाने के बाद अच्छे से खा ली थी, फिर एक गिलास पानी पी ली हूँ, तो मेरा पेट हो गया है फुल। और फिर कुछ भी खाने का मन नहीं हो रहा था, तो मैं बोली चलो लगे हाथ खाना ही बना लेते हैं। तो आज खाने में मैं बनाने जा रही हूँ डिंगला चने आलू की सब्जी और साथ के साथ चने की दाल। तो यहाँ पर सब्जी मैं काट कर रख ली हूँ, जिसे कि डिंगला यानी कि आप लोग बोलते होंगे, बहुत सारे लोग उसे कोहड़ा भी बोलते हैं, साथ के साथ बहुत लोग उसे सीताफल भी बोलते हैं। तो आप तो देखकर समझ ही गए होंगे कि डिंगला किसे कहते हैं। तो दोनों साइड में कढ़ाई चढ़ा ली हूँ क्योंकि जल्दी जल्दी खाना बनाना है।
एक साइड में बना लूँगी चने की दाल, दूसरे साइड में बना लूँगी डिंगला चना आलू। तो दोनों कढ़ाई में सरसों की तेल डाल दी हूँ, दोनों गर्म हो गया है तब तक तेज पत्ता और फिर जीरा मैं चने की दाल वाली कढ़ाई में यानी छोटी वाली कढ़ाई में डाली हूँ और उसमें पाँच फोरन, तेज पत्ता, सूखी मिर्ची इन सभी को डाली हूँ। और फिर अदरक भी घिस कर रखी थी मैं, लेकिन अब भी डालना भूल गई हूँ, मैं उसे बाद में डालूँगी, आप सब देखना। तो जल्दी से इसे बना लेते हैं। और हाँ, एक चीज़ और मैं आप सभी से बोलना चाहती हूँ कि आप सभी को बहुत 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 धन्यवाद, क्योंकि आप लोगों ने मेरे कल के ब्लॉग को बहुत ज़्यादा प्यार दिया और साथ ही मेरे विचारों को अपनी राय से सजोया और बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया कि मेरे विचार आप सभी को पसंद आए और आप लोग भी मेरे राय से सहमत हैं, तो बहुत बहुत धन्यवाद। जितना मैं आप सबको अपना मानती हूँ, मान कर चलती हूँ, तो आप लोग भी मुझे समझते हैं, तो बहुत अच्छा लगता है ये सब जानकर कि नहीं आप लोग भी इस चीज़ को समझते हैं। और सच बताऊँ तो ये सही बात है, बहुत सारे लोग मेरे बातों से सहमत थे कि अभी फेस्टिवल के समय में ये सब होना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। देखिए, दो तरीके का बात होता है डियर। एक तो होता है कि फेस्टिवल का समय है, अभी करना इम्पॉसिबल सा हो जाता है। और एक ये भी बात होता है, बहुत सारे लोग ये भी सोचते हैं कि फेस्टिवल आ रहा है, हमें अभी बहुत अच्छा दिखना है। तो देखिए, ये दो तरीके के लोगों के लिए हो जाता है। जिन लोगों को ज़्यादा जिम्मेवारियाँ नहीं हैं, जैसे कि मैड भी आती हैं काम करने, घर में हेल्प करने के लिए, या फिर घर के लोग भी हैं जो कि हेल्प कर सकते हैं, तो उन लोगों के लिए तो पॉसिबल हो जाता है कि चलो कर लेते हैं। लेकिन जो लोग पूरे तरीके से अपने घर का काम करती हैं, अपने पूरे परिवार के बारे में सोच कर चलती हैं, सोचना पड़ता है, तो उन लोगों के लिए थोड़ा सा इम्पॉसिबल हो जाता है। नामुमकिन कुछ भी नहीं है, क्योंकि नामुमकिन होता तो मैं नहीं कर पाती, लेकिन हाँ, अभी वक्त मेरे ख्याल से सही नहीं है, हो जाने देते हैं फेस्टिवल ख़त्म, उसके बाद फिर अच्छे से करेंगे और बिना किसी टेंशन के करेंगे। और उस वक्त तो ऐसा कुछ होगा भी नहीं कि आपका व्रत रहेगा या फिर फेस्टिवल्स के कारण बहुत सारी शॉपिंग वगैरह रहेगी, ऐसा कुछ नहीं रहेगा, तो आराम से हम लोग कर भी सकेंगे। तो तब तक के लिए बत्तीस बार की आदत लगाइए और फिर जो नॉर्मल तरीके से हम लोग कर रहे हैं बस उसी तरीके से करते रहिए, हमारा वेट भी उससे ही कम होगा। मैं स्टार्टिंग में ही शेयर की हूँ कुछ लोगों का कमेंट, सभी का तो नहीं कर पाई, लेकिन कुछ लोगों का कमेंट मैं शेयर की हूँ, आप लोग उनका कमेंट पढ़िएगा और फिर उनसे मोटिवेट होइएगा। तो चलिए, बातों बातों में हमारी चने की दाल बनकर हो गई है तैयार। और यहाँ पर मैं डिंगला और आलू को थोड़ा सा फ्राई कर ले रही हूँ और यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। बिना लहसुन प्याज का जो सब्जी बनता है ना, वाकई में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। साथ के साथ इसमें तेल मसाले सब कुछ कम पड़ते हैं, क्योंकि थोड़े से पाँच फोरन से इसे बनाना रहता है। और सिंपल जो बेसिक मसाले होते हैं जैसे कि हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर और नमक और फिर उसके बाद फिर कसूरी मेथी पत्ता, इन सभी को डालकर अच्छे से फ्राई कर दीजिए और फिर ढककर पका दीजिए। लेकिन हाँ, जो मेरा फेवरेट मसाला होता है एमडीएच का गरम मसाला, आज मैं नहीं डाल पाई हूँ इन सभी में, क्योंकि उसमें वाइट नमक रहता है, तो वाइट नमक हमें खाना नहीं है, जिसकी वजह से वो नहीं डालती हूँ। तो यहाँ पर देखिए हमारा चना का दाल बिल्कुल परफेक्ट बनकर हो गया है तैयार। बस धनिया पत्ते की कमी है और थी, लेकिन वो गल गई, रखे रखे ही प्लास्टिक में गल गई है। अब अभी बहुत ख़राब तरीके से आ रहा है, पता नहीं धनिया पत्ता रह ही नहीं पा रही है, दो तीन दिन से ज़्यादा नहीं रह पा रही है। और हस्बैंड जी थोड़ा ज़्यादा करके लेके चले आते हैं, जिसके वजह से नहीं रह पाती है। तो चलिए वो तो बन गया है, अब इसमें भी पानी डालते हैं। जब तक ये बनेगा तब तक फिर अपने आटे को लगा लेते हैं, ताकि बच्चे गर्मा गर्म खा लें और हस्बैंड जी भी आएंगे तो उन्हें फिर मैं गर्मा गर्म दे दूँगी खाने के लिए। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा मैदा ले रही हूँ। देखिए मेरे घर में ना पूरे तरीके से मैदे का ही पूड़ी हमेशा खाया जाता है, लेकिन मैं नहीं चाहती कि ये लोग खाएं, लेकिन बोलते हैं ना कि जो स्वाद है वो जाना इतना संभव नहीं होता है, किसी के भी मुंह से आप स्वाद नहीं निकाल सकते हो। तो गुस्सा करते हैं जब भी मैं आटा वाला बनाती हूँ तो खाते ही नहीं हैं ये लोग। तो फिर इसीलिए मैं इस तरीके से बनाती हूँ। थोड़ा सा आटा लेती हूँ, गेहूँ का आटा, उतना ही मैं मैदा लेती हूँ और साथ के साथ मैं सूजी भी डाल देती हूँ। इन सभी को डाल देती हूँ और फिर उसके साथ रिफाइंड तेल, कसूरी मेथी पत्ता और फिर मंगरेला अजवाइन सभी को मिलाकर सान देती हूँ। अच्छे से गूँथ ली थी। उसके बाद फिर दस मिनट रेस्ट पर दी हूँ। दस मिनट रेस्ट के होने के बाद यहाँ पर मैं बना रही हूँ गर्मा गर्म पूड़ियाँ। और साथ ही देख सकते हैं मौसम, मौसम भी एकदम पूड़ी खाने वाला किया हुआ है, मतलब तला भुना सा। तो मैं आप सभी से ये कहना चाहती हूँ कि अभी फेस्टिवल का मौसम चल रहा है, तो आप अपनी वेट लॉस को किस तरीके से मेंटेन कर सकते हैं, इसी तरीके से मेंटेन कर सकते हैं डियर। सुबह में हो सके जिस दिन भी आपको लगे कि आज मुझे हैवी खाना है, जैसे कि ये पूरी हुई सब्जी अच्छी थी, healthy थी, दाल भी healthy है, लेकिन यहाँ पर पूड़ी जो है मेरी वो है अनहेल्दी हो गई। तो जैसे कि हम लोग जान रहे हैं कि ये मुझे खाना है, तो कोशिश करें कि दिन में ही खाएं, रात में ना हो। और सुबह के नाश्ते में फ्रूट ले लें, दिन में आप ये ले लें और कोशिश करें कि आपका जो थाली है वो रिच प्रोटीन हो, जैसे कि दाल है अभी प्रोटीन से भरपूर है, डिंगला भी है, ये भी वेट लॉस सब्जी है, साथ के साथ मैं सैलेड भी ले ली हूँ। इसमें अनहेल्दी सा जो है वो थोड़ा सा पूड़ी ही है, तो इसे भी मैं अच्छे से च्यू करके खाऊंगी। और यकीन मानिए ये तीन पूड़ी भी खाने में मुश्किल होती है। तो मैं आप सभी के साथ रोटी वाली वीडियोस जल्दी नहीं शेयर कर पाती हूँ, क्योंकि मैं रात में रोटियाँ खाती हूँ और रात का मैं वीडियो जल्दी नहीं बना पाती हूँ। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ कि रोटी हो या चावल हो या पूड़ी हो, मैं किस तरीके से खाती हूँ। तो रोटी पूड़ी जब भी मुझे खाना रहता है तो सबसे पहले मैं इसके इसी तरीके से टुकड़े कर देती हूँ। टुकड़े कर लेने से बहुत आसान होता है। आप चाहेंगे कि टुकड़े करते जाएं और खाते जाएं तो उसमें क्या होता है ना, कभी-कभी बातों बातों में ना हम लोग भूल जाते हैं और थोड़ा सा बाइट बड़ा बड़ा हो जाता है मेरे से। तो इसीलिए मैं हमेशा इसी तरीके से करती हूँ और जितना छोटा हो सकता है उतना आप करें। सो फ्रेंड, हमारी पूड़ियों के टुकड़े हो चुके हैं। अब चलिए इसे खाते हैं। तो सबसे पहले मेरे मुंह में सैलेड ही जाता है। और जब मैं वेट लॉस कर रही थी ना, तो उस वक्त का हाल था कि खाने से पंद्रह मिनट पहले मैं थोड़ा सा एक कटोरी भर के सैलेड खा लिया करती थी, क्योंकि उस समय मुझे ज़्यादा खाने की आदत थी ना, तो कम खाने में ना मेरा पेट मतलब तुरंत मुझे तुरंत तुरंत भूख लग जाती थी, तो इसीलिए मैं ऐसा करती थी। लेकिन अब ऐसा कुछ नहीं होता है, अब आदत सा बन गया है, मेरे पेट को भी मालूम चल गया है कि उसमें कितना खाना जाएगा, तो इसीलिए ऐसा कुछ नहीं होता है। इतना खाना ही मेरे लिए बहुत इनफ हो जाता है। तो बस आप अगर रोटी ही सिंपल बत्तीस बार च्यू कर सकते हैं तो आराम से करें, और नहीं कर सकते हैं तो उसके साथ एक सैलेड ले लें और फिर आराम आराम से खाएं। एक बार आदत लगा लें, यकीन मानिए ये बहुत अच्छा formula है, बहुत ही अच्छा formula है। और जो लोग भी अपने वेट से परेशान हैं, जिनका भी वेट लॉस नहीं हो रहा है, तो एक बार मैं बोलती हूँ, सिर्फ एक बार बत्तीस बार और बत्तीस बार के सारे फार्मूले को अपनाएं। कुछ दिनों तक अपने बॉडी को टाइम दे, कम से कम फोर्टी डेज़ का टाइम दे बत्तीस बार के साथ। उसके बाद फिर आप देखना जादू, ये कमाल है, जादू है, मैजिक है वेट लॉस के लिए। तो खा लेते हैं। उसके बाद फिर बहुत सारे काम होते हैं घर का, जैसे कि अब खाना बनाए हो तो समेटना तो पड़ता है, तो समेट ली हूँ। और एक चीज़ में मैं, मैं आपको बता दूँ कि जब हम बनाते हैं, सभी को खिलाते हैं, तो हमारा मन हो जाता है खाने के लिए ना, तो इसीलिए मेरे घर में जो बनता है दोपहर के टाइम मैं वही खाती हूँ। तो घर में झाड़ू लगा ली थी, बर्तन भी धुल ली थी। उसके बाद मेरी बेटी गुस्से में थी, उसे जाना था मार्केट, क्योंकि उसकी फ्रेंड जो है पाखी, वो अपना दुर्गा पूजा का शॉपिंग कर चुकी है और इसे भी लेना था। तो ये थोड़ा सा उदास उदास थी, तो फिर मैं इसे मना रही थी। फिर बोली नहीं मम्मी चलिए चलिए। उसके पापा घर में ही थे, वो एक्सेप्ट किए कि हाँ चलो चलते हैं आज, तो इसीलिए मैं उसे मना रही हूँ। और हैवी खाना खाई ना, तो इसीलिए आज हैवी वाली वॉक, आधे घंटे का वॉक की हूँ। इसे लेकर सिर्फ मैं दस से पंद्रह बार घुमा दी थी, उसके बाद फिर नहीं मैं घूम पाई, क्योंकि भारी भी हो गई, बड़ी हो गई है ना, तो थोड़ा सा नहीं कर पाती हूँ। तो आज का वीडियो यहीं तक रखते हैं डियर। खाना खाने के बाद हम लोग तैयार होकर मार्केट चले गए हैं। सारी शॉपिंग मैं एक ही बार दिखाऊंगी, पूरे फैमिली की शॉपिंग, इसीलिए अभी मैं आप लोगों के साथ नहीं शेयर कर रही हूँ। तो आज के लिए यहीं तक, कल फिर मिलते हैं नए ब्लॉग के साथ, नई बातों के साथ, नई उम्मीदों के साथ। आज के लिए यहीं तक, बाय बाय।